इस मूवी में एक लड़के का अपने भाई की वाइफ के साथ अफेयर हो जाता है फिर क्या क्या होता है ये हमें आगे वीडियो में देखने को मिलेगा मूवी की सुरुवात में हम जोई नाम की एक लेड़ी को देखते हैं जोई एक साथी सुधा औरत है उसके आदमी का नाम इगनाजियो है जोई अपने हस्बेंड से बहुत प्यार करती है लेकिन उनका रिलेसंसिप अभी ठीक नहीं चल रहा है इसके बाद जोई और इगनाज जल से मिलने जाती है दरसल गुंजाल मैंने पैसे देता हूं दरअसल इगनाजाव और गुंजालो सगे भाई हैं लेकिन किसी वज़े से दोनों एक दूसरे को पसंद नहीं करते और फिर एक दिन जोई गुंजालो से अपनी फोटो सूट करवा रही होती है इसी दोरान जोई जब बेड़ पर सोती है तो गलती से उसके फोन से इगनाजियो को कौल लग जाता ह और वो फोन उठा लेता है जोई गुंजालो से अपने सेक्स लाइफ के बारे में बात कर रही होती है और वो गुंजालो से कहती है कि उसकी और इगनाजियो की सेक्स लाइफ कुछ ठीक नहीं चल रही है और इगनाजियो सिर्फ उसके साथ सेटर डे को ही इंटीमेट होता ह ये सारी बाते इगनाजियो कॉल पर सुन रहा होता है और वो गुस्से में गुंजालो की पेंटिंग को पूल में फेक देता है और फिर जब जोई घरा कर स्वुमिंग पूल में पूल कर रही होती है तो तब उसे गुंजालो की पेंटिंग फूल में दिखती है और फिर इसक पने घर पर रुखने को ऑफर करता है और फिर सुबह उठकर वह देख दैकि अपने घर आ जाती है घर आने पर उगनाजियों मिलता है तो जो ईए इगनाजियों Уसे सोरी बोलता है वो कहता है कि उसे गुशा आ गया था क्योंकि गुंजालों ने उससे उसके लिए पैसे लिए थे फिर हमें गुंजालों को दिखाया जाता है जो अपने गल्फ्रेंड के साथ बात कर रहा होता है गुंजालों की गल्फ्रेंड उससे बोलती है कि वो उससे साधी कप करेगा जिस पर गुंजालो कहता है कि वो उससे कभी भी साधी नहीं करेगा और वो यह सब अपने दिमाग से निकाल दे यह सुनकर गुंजालो की उसे उस पर पहले से ही करस है जिसके बाद वो जोई के करीब आता है और उसे किस करने लगता है यह सब होने के बाद जोई को काफी गिल्टी फिल होता है और वो यह सब बात अपने एक गेर फ्रेंड बोरिस से बताती है जिस पर बोरिस उसे बताता है कि अगर उसका हस्बेंड उसे खुश नहीं कर पा रहा है तो उसे पूरा है कि वो अपनी खुशी बाहर ढूड़े और फिर उसी राच डिनर में उन दोनों में बच्चे को लेकर फिर से जगड़े होते हैं लेकिन तभी इगनाजियू इन सब बातों को इग्णूर करके जोई से बोलता है कि वो सोने जा रहा है क्योंकि उसे office के काम के लिए दो दिन के लिए बाहर जाना है अगली सुबा इगनाजियू वहाँ से चला जाता है जिसके बाद जोई गुंजालो को कॉल करके घर आने को कहती है और अपनी मेट को भी दो दिन के लिए छुट्टी दे देती है ताकि वो गुंजालो के साथ अकेले में टाइम इस्पेंड कर सके और फिर उसी रात गुंजालो जोई के घर जाता है गुंजालो जोई के कुलो ज भी जोई के साथ चीट कर रहा है और उसका भी किसी और के साथ अफेयर चल रहा था इधर जोई और गुंजालो घर में डिनर करके धेर सारी बाते करते हैं जोई गुंजालो को रात में यहीं रुकने को कहती है और रात में गुंजालो जोई के कुलो जाने की कोस्स करता है ले से हमें पता चलता है कि वो अपने भाई से काफी ज्यादा नफरत करता है और वो जोई के साथ इंटीमेट भी इसी वजह से हो रहा है अगली सुभा गॉंजालो जोई को बिना बताए वहां से चला जाता है जो जोई को अच्छा नहीं लगता और वो ये बात बोरिस को बताती जहां पहुँछकर गॉंजालो उसके साथ इंटीमेट होता है इसी कई दिन बीच जाते हैं और एक दिन जोई रात को इगनाजियो वसे कहता है कि आज सेटर्डे नहीं है तो वह आज इंटीमेट नहीं हो सकते जिसके बाद वह दोनों सो जाते हैं और आधी दिनी है तो यह देखती है कि इगनाजियो मास्टरबेट कर रहा है इसके बाद ये दोनों इंटीमेट होते हैं क्योंकि आज सैटर्डे है और उसी सुबह गुंजालो जोई इगनाजियो और उसकी मापूरी फैमिली मिलकर साथ बेक फास्ट करते हैं और जब जोई किचन में जाती है तो गु इगनाजियो को फिजिकल होने में कोई इंट्रेस्ट नहीं है ये सुनकर गुंजालो जोई से कहता है कि सायद वो गे है और उसे लड़के पसंद है ये सब सुनकर जोई को भी थोड़ा सक होने लगता है और वो इसके बारे में बोरिस से पूस्ती है बोरिस उससे कहता है कि उसे नहीं लगता कि इगनाजियो एक गे है इसके बाद उस राज जोई इगनाजियो से डारेक्ट पूछती है कि क्या वो गे है इगनाजियो इन सब से मना कर देता है और वो कहता है कि वो गे नहीं है और उसी राज जोई इगनाजियो के लिए एक लेटर लिखती है वो उसम पर हमें पता चलता है कि गोंजालो इगनाजियों से क्यों इतना नफरत करता था दरसल गोंजालो जब छोटा था तब इगनाजियों ने सेक्सुली उसे हैरस किया था यानि कि गोंजालो सच में गे है और गोंजालो इगनाजियों की वाइफ के साथ इसलिए इंटीमेट होता ताकि वो अपने पर हुए हैरिस का बदला ले सके जिसके बाद इगनाजियो घर आता है और देखता है कि जोई घर पर नहीं है वो घर चोड़ कर चली गई है इस बास से वो बहुत जादा परिसान हो जाता है दूसरी तरफ जोई एक होटल रूम में रुकती है और फिर वो अ सीचा करते हुए एक होटल रूम में पहुंचता है जहां जोई भी होती है फिर इगनाजियो चुपके से उनकी बाते सुनता है जोई गुंजालो से कहती है कि वो प्रेंगनेंट है और यह बच्चा तुम्हारा है यह सुनकर गुंजालो जोई को एबोसन के लिए कहता है ल है और इसके बारे में वो अपने डॉक्टर से भी बात करती है घर पर इगनाजियो को पूल के अंदर जोई का फोन मिलता है और इसलिए वो जोई को एक नया फोन किफ्ट करता है जिससे जोई इगनाजियो को कॉल करके उससे बात करती है और फिर कुछ देर बाद इगनाज जोई से मिलने उसके घर आता है जहां वो जोई से कहता है कि में भी भी तुमसे प्यार करता हूं, और मैं इस बच्चे को अपनाने के लिए भी तयार हूं इसके बाद इगनाजियो जोई को अपना ये सच भी बता देता है कि वो एकन लेकिन इन नाजियो और उसकी माँ को खुस दिखाया जाता है और इसी के साथ ही ये मूवी एंड हो जाती है तो गाइज अब वीडियो को लाइक करना और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लेना मिलते हैं जल्दी ही एक नई वीडियो में तब तक के लिए अपना खयाल रखना